जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji. आज गुरुवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, लंबी योजना में निवेश का दिन, लाभ का अवसर मिलेगा। क्या करें? श्री संभवनाथ जी का चालीसा पढ़ें। वृषभ राशि वाले, राजनेता से लाभ के चांस, दिन अच्छा है। क्या करें? आज खजूर का त्याग रखें, खजूर का परहेज करें। मिथुन राशि वाले, अनजान से दोस्ती से बचें, अपने कार्यों में लगे रहें। क्या करें? ब्रेड, पिज्जा, बर्गर का त्याग रखें। कर्क राशि वाले, सफलता आपके कदमों में होगी, रुके कार्य भी बनेंगे। क्या करें? घर में खाली हाथ प्रवेश ना करें। सिंह राशि वाले, मन प्रसन्न रहेगा, सेवकों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री मंदिर जी में दान अवश्य दें। कन्या राशि वाले, घर में खुशियां आएंगी, दिन खास है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। तुला राशि वाले, खरीदारी से फायदा होगा, नई जिम्मेदारी मिलेंगी। क्या करें? श्री श्रेयांसनाथ जी का चालीसा पढ़ें। वृश्चिक राशि वाले, अनावश्यक दौड़ हो सकती है, लंबी यात्रा से बचें। क्या करें? किन्नर अगर दिखाई दें तो उन्हें यथासंभव दान दें। धनु राशि वाले, ग्रह अनुकूल हैं, नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहें। मकर राशि वाले, पदोन्नति के चांस, टीका टिप्पणी से बचें। क्या करें? दोस्तों को श्री भक्तांबर स्तोत्र की पुस्तक भेंट करें। कुंभ राशि वाले, लेन देन में सावधानी रखें, सड़क पर सावधानी से चलें। क्या करें? पीला रुमाल अपने पास रखें। मीन राशि वाले, अचानक परेशानी आ सकती है, सुनी बातों में ना आए। क्या करें? नमो सिद्धाणम की माला फेरें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, प्रयास करें कि सप्ताह में एक बार पूरे परिवार के साथ बैठकर भोजन करें। अगर आप ऐसा लंबे समय तक करते हैं तो निश्चित रूप से ये आपके घर परिवार में सुख शांति समृद्धि को बढ़ाने वाला होता है। तो ध्यान रखें, प्रयास करें सप्ताह में एक बार पूरे परिवार के साथ बैठकर भोजन करें। निश्चित रूप से अगर आप ऐसा अपनी दिनचर्या में शामिल कर लेंगे तो आपको लगेगा एक बड़ा परिवर्तन आपके जीवन में आया है और ये आपके घर में सुख शांति समृद्धि को बढ़ाने में सहायक होगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है मनोज उज्जवल जी ने मेरठ से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरी परेशानी मेरा क्रोध है, याद भी कम रहता है, ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा रहने लगा है, मैं क्या करूं? देखिए मनोज जी, आपको तीन उपाय करने चाहिए। एक तो मंगलवार के दिन लाल मसूर की दाल 250 ग्राम आप दान करें। दूसरा, चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। और तीसरा, किसी अच्छे जैन विधानाचार्य से मंगल और चंद्रमा का जाप अनुष्ठान कराएं। अगर आप ये तीन उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी समस्या काफ़ी हद तक समाप्त हो जाएगी, क्योंकि आपकी कुंडली में मंगल भी नीच का बैठा हुआ है और चंद्रमा भी नीच का बैठा हुआ है, जिस कारण आपको क्रोध ज़्यादा आता है और आपकी याददाश्त कमज़ोर है। अगर आप ये उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपको फ़र्क दिखाई देगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।